मुझे कई सारे प्रशना आते हैं कि पीरिट्स में लड़ु गुपाल की सिवा कैसे करें, पीरिट्स में लड़ु गुपाल को भोग कैसे लगाएं माता येशोदा को भी पता था कि उनका पुत्र कनहया वो भगवान का अवतार है फिर भी वो उने बांद देती थी, फिर भी वो उने सजा देती थी मटकी फोड़ने के लिए अगर आप उनकी सेवा नहीं करेंगे तो वो बच्चा क्या करेगा, कैसे खाएगा, कैसे सोएगा तो पहले तो अपनी कनफीजन दूर करें, वो भगवान नहीं है, वो एक लल्ला है, वो एक छोटा बाबू है वो भगवान का बाल स्वरूप है, जिसके सेवा आपको करनी है, जिसके सेवा आपने ली है भगवान भकत के वश में होते है, भगत के वश में है भगवान, अगर फिर भी आपको लगता है कि वो तो भगवान है, वो बाल सो रूप में है, तो क्या हुआ, तो आप मांसिक सेवा करें, इस से ज़्यादा आप कुछ न करें, आप मन से ही उन्हें खिलाएं, मन से ही उन्ह सेवा कर सकते हैं वीडियो चाह लगा तो एक लाइक जरूर करें और कॉमेंट में लिखें राधे राधे